नमस्कार दोस्तों, एक बार वापस आपका स्वागत है। और जिस टॉपिक पर हम बात करेंगे वो है mixing and homogenization part two. तो पार्ट वन हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं और पार्ट टू कंटिन्यू करने के लिए हमने पार्ट वन में क्या किया एक बार बहुत जल्दी समराइज करते हैं। तो लेट अस सी, हमने देखा था mixing क्या होता है, एग्जाम्पल लिया था ब्लैक एंड व्हाइट पाउडर का, और जो प्रोडक्ट बनता है उसे कहलाते हैं मिक्सचर, जिसकी दोनों की प्रॉपर्टी होती है। अब ये दोनों की क्या चीज है डिटेल्स में जानने के लिए please subscribe the channel, like, comment and share. बाद में हमने देखा था प्रोडक्ट ऑफ mixing क्या होता है, ये 50-50 कंपोनेंट्स क्या होते हैं, मिक्सर क्या होता है। इन सभी सवालों का जवाब चाहिए तो please subscribe the channel, like, comment and share. फिर हमने देखा था टाइप्स ऑफ mixing क्या होती है, solid liquid, liquid liquid, solid solid, और इसी तरीके से क्या एप्लीकेशंस हैं विद एग्जांपल्स हमने कवर किए थे। फिर हमने देखा था types of mixture, positive mixture, negative mixture, neutral mixture, और साथ में हमने एग्जांपल दिए थे और उसमें हमने एक्सप्लेन भी किया था। After that we did objectives of mixing, mixing के क्या उद्देश्य हैं, उसमें हमने एग्जाम्पल देखा था घर घरेलू एग्जाम्पल जिसमें चाय बनती है, मतलब यूनिफॉर्मिटी। फिर हमने एग्जाम्पल देखा था, ये वाला एग्जाम्पल देखा था इमल्शन बनाने वाला एग्जाम्पल देखा था सस्पेंशन या सेमी सॉलिड या पेस्ट के फॉर्म के अंदर। डिटेल्स के लिए once again I am saying please subscribe the channel, like, comment and share. आपके सारे कंसेप्ट्स क्लियर होंगे, ये मैं आपको अश्योर कर रहा हूं। अब इसी को कंटिन्यू करते हुए हम स्टार्ट करेंगे पार्ट टू। तो पार्ट टू के अंदर जो पहली चीज है वो हम देखेंगे mixing ऑफ पाउडर्स। ये dosage form, powder dosage form की बात हो रही है, in which the drug is present in the form of fine particles. Mixing का पाउडर्स के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, प्रिपरेशन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। कैसे, तो हम समझेंगे एप्लीकेशंस। पाउडर्स के अलावा और कहाँ का एप्लीकेशन है mixing की, मतलब powdermixing हमें कहाँ कहाँ दिखती है। तो हम एप्लीकेशंस में पहला आता है granules. Granules are aggregates of particles. Granule के अंदर ड्रग के अलावा और भी चीजें घुली हुई रहती हैं, अगर ढंग से घुली हुई नहीं रहेंगी तो ग्रेन्यूल से ही बनती है टैबलेट, मतलब समस्या आ जाएगी किसके अंदर, टैबलेट के अंदर भी। मतलब mixing का एप्लीकेशन है ग्रेन्यूल्स के अंदर भी और टैबलेट के अंदर भी, क्योंकि टैबलेट तो ग्रेन्यूल से ही बन रही है। फिर हम बात करते हैं कैप्सूल्स। कैप्सूल्स के अंदर भी हम जानते हैं कि ग्रेन्यूल्स ही फिलअप होते हैं किसके अंदर, शेल के अंदर। तो बात तो घूम फिर कर यही आ गई कि इसके अंदर भी ड्रग और बाकी एक्सीपिएंट्स हैं, वहां पर ढंग की mixing नहीं होगी तो शायद कुछ प्रॉब्लम हो जाएगी। वो प्रॉब्लम क्या है अभी हम देखते हैं।
उससे पहले हम देखेंगे कंपाउंड पाउडर्स। कंपाउंड पाउडर्स जब एक से ज़्यादा पाउडर साथ दिए जाते हैं डोजेस फॉर्म में, वो कहलाते हैं कंपाउंड पाउडर। एग्जाम्पल के लिए आपके सामने दो अलग-अलग कलर की डोजेस दी हुई हैं, इन दोनों को मिलाना है। मिलाने का मतलब मिक्स करना है, और अगर ढंग से मिक्स नहीं हुए तो मान के चलना पेशेंट के पास या तो ये ज़्यादा जाएगा या पेशेंट के पास ये ज़्यादा जाएगा अगर डोज के फॉर्म में दिया जाता है। तो है ना mixing इंपॉर्टेंट। अगर mixing नहीं हुई तो, तो ठीक है, आपका जवाब भी आता है, मतलब if there is poor mixing और इम्प्रॉपर mixing तो क्या होगा, there is non uniformity of dose. Non uniformity dose का मतलब यह है कि कई बार तो कम दवा जाएगी, कई बार ज्यादा दवा जाएगी। इसका मतलब, इसका मतलब यह हुआ कि ये एरो आपको यही दिखा रहा है कि ये कई बार अगर ज्यादा दवा चली गई तो टॉक्सिक लेवल पहुंच जाएगा, पेशेंट मर सकता है। अब ये हुआ इसलिए क्योंकि अगेन अपन एग्जाम्पल ले रहे हैं ग्रेन्यूल से। यहाँ पर दवा थी और दवा के साथ हम जानते हैं बाकी चीजें ऐड करते हैं, उनको बोलते हैं एक्सीपिएंट्स। अगर ढंग से mixing नहीं हुई होगी तो मान के चलना क्या बनेगा, टैबलेट। अब टैबलेट बनने के बाद अगर आपने mixing ढंग से नहीं की तो हो सकता है एक टैबलेट के अंदर ज़्यादा दवा आ जाए और दूसरे टैबलेट में कम दवा आ जाए। अब आप सोचो अगर दवा का डोज ही एक एम जी है तो एक टैबलेट में तो हो सकता है कि हो ही नहीं बिल्कुल दवा, और एक टैबलेट में दो एम जी आ गए, मतलब यहाँ तो डोज डबल हो गई, तो डोज डबल होने पे तो ये होता है टॉक्सिक इफेक्ट। और जिसके अंदर दवा कम आई वहां पर क्या होगा, सब थेरेप्यूटिक लेवल। कहने का मतलब पेशेंट टैबलेट ले भी लेगा या कैप्सूल भी ले लेगा लेकिन असर नहीं आएगा, मतलब डोज ज्यादा कम हो रही है, इसी को बोलते हैं नॉन यूनिफॉर्मिटी ऑफ डोज। ये क्यों हो रहा है, पुअर mixing की वजह से हो रहा है। एक और इंपॉर्टेंट चीज है इसमें, yes, weight variation due to poor flow if lubricant not mix properly with granules during compression. Tablet किससे बनती है, ग्रेन्यूल से। होता क्या है कि ग्रेन्यूल को कंप्रेस करने से पहले इसके अंदर एक्सीपिएंट्स डाले जाते हैं, उनको बोलते हैं ल्यूब्रिकेंट। अब ये जो चीज कही जा रही है इसकी डिटेल के लिए please subscribe the channel, like, comment and share. एक वीडियो दिया हुआ है जिसके अंदर एक्सीपिएंट्स बताए गए हैं, टैबलेट्स के अंदर कौन-कौन से एक्सीपिएंट्स हैं, तो आपको पता लग जाएगा ल्यूब्रिकेंट क्या होते हैं। तो ग्रेन्यूल से जब टैबलेट बनती है उस समय क्या डाला जाता है, ल्यूब्रिकेंट। और वो इसलिए क्योंकि हॉपर से अल्टीमेटली जो डाई के अंदर टोटल ग्रेन्यूल्स आ रहे हैं उसी से टैबलेट बनती है। तो अगर mixing ढंग से नहीं होगी, ल्यूब्रिकेंट ढंग से मिक्स नहीं होगा, तो कई बार तो ज़्यादा ग्रेन्यूल आएंगे, कई बार कम आएंगे। मैं फिर आपसे कह रहा हूँ डिटेल के लिए आप वो वीडियो देखिए, एक्सीपिएंट्स टैबलेट के अंदर सब चीज़ समझ में आएगी। तो वेट वेरिएशन हो जाएगा, मतलब कोई तो टैबलेट में ज़्यादा वेट आएगा, किसी में कम आएगा, क्यों, ल्यूब्रिकेंट की वजह से। तो उसकी वजह से वही चीज़ आ जाएगी, नॉन यूनिफॉर्मिटी ऑफ डोज।
तो देखा आपने असर कहाँ हो रहा है, यहाँ पर डोज पर, लेकिन समस्या किसकी है, mixing की। तो आपको पता लग गया होगा कि mixing क्यों इंपॉर्टेंट है और क्या एप्लीकेशंस हैं mixing के। हम हम बात करेंगे mechanism of mixing in powders. Powders के अंदर mixing कैसे होती है, उसका क्या मैकेनिज्म है। तो ठीक है, हम देखते हैं कि solid mixing occurs by combination of one और मोर मैकेनिज्म्स गिवन। कहने का मतलब जो mixing होता है पाउडर्स के अंदर, मतलब Solid-Solid Mixing, वो एक या एक से ज्यादा जो मैकेनिज्म है, या तो अकेला कोई मैकेनिज्म जिम्मेदार होगा या दो या तीन मैकेनिज्म एक साथ काम करेंगे जिसके द्वारा mixing होगी पाउडर्स के अंदर। अब वो कौन-कौन से मैकेनिज्म है, तो ये मैकेनिज्म है आपके सामने। कहने का मतलब convective mixing, shear mixing and diffusion mixing या डिफ्यूसिव mixing, या फिर हम कह सकते हैं कि mixing of powders occurs by convective, shear and diffusion mixing. तो यही सवाल पूछा जा सकता है कि which of the following is a mechanism of mixing in powders. तो ऑल ऑफ द अबव, तीन ऑप्शन तो ये रहेंगे और चौथा ऑप्शन रहेगा ऑल ऑफ द अबव। तो अब देखते हैं इनके बारे में डिटेल वन बाय वन। तो पहली सवाल आता है किसका, कन्वेक्टिव mixing का। तो कन्वेक्टिव mixing समझने के लिए पहले हम पाउडर तो लाएं। तो ये लीजिए आपके सामने पाउडर्स आ गए अलग-अलग फॉर्म के अंदर। इनको क्या करना है भैया, इनको अपने को मिक्स करना है। तो ठीक है, ये लिए हमने मिक्स कर दिया। हम क्या पढ़ रहे हैं, मैकेनिज्म पढ़ रहे हैं। हम पढ़ रहे हैं कि powdermixing किस तरीके से होती है। तो इन पाउडर को जब मिक्स किया जाता है ना, तो मैकेनिज्म क्या बोलता है, कन्वेक्टिव मैकेनिज्म के अनुसार there is large group of particles move from one place to another place. कहने का मतलब बहुत सारे पार्टिकल एक जगह से दूसरी जगह पर जाते हैं, तब mixing होती है। समझ में नहीं आया, कोई बात नहीं है, एग्जाम्पल से समझते हैं। तो ये लीजिए आपके सामने एग्जाम्पल। ये दो आपके सामने पाउडर के सैंपल हैं, ये एक सैंपल है और एक ये वाला सैंपल है। दोनों को मिक्स करना है। ये मैकेनिज्म क्या बोलता है कि बहुत सारे पाउडर के पार्टिकल एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। तो ठीक है, समझ लेते हैं मैकेनिज्म। तो ये लीजिए, ये पार्टिकल्स के आ गए इसके अंदर, इस सैंपल के पार्टिकल्स आ गए। अब इसके पार्टिकल्स, तो ये लीजिए इसके भी पार्टिकल्स आ गए। अपने को क्या करना है, इनको मिक्स करना है बहुत सारे एक साथ। तो ठीक है, ये हमने मिक्स किया। तो कन्वेक्टिव mixing में क्या होता है कि बहुत सारे जो होते हैं पार्टिकल्स एक जगह से दूसरी जगह आ जाते हैं और इसी तरीके से दूसरी जगह से पहली जगह पर आ जाते हैं। तो आपने देखा Large group of particles are moving from one place to another. तो यहाँ की चीज यहाँ चली गई, यहाँ की चीज यहाँ चली गई, बहुत सारे पार्टिकल्स, यही क्या कहलाता है, कन्वेक्टिव mixing. तो ये कैसे होता है, तो ये लीजिए आपके सामने, इट अकर्स बाय ब्लेड और पेडल, मतलब ब्लेड जैसी या पेडल जैसी कोई चीज यूज की जाती है। सर एग्जांपल देके समझाइए। ये लीजिए आपके सामने, ये देखिए आप, ये फ्लैट ब्लेड्स ही हैं एक तरह से। और देख लें आपके सामने, ये एग्जाम्पल है पेडल का, भाई तो चप्पू जैसा है। हम जानते हैं जब चप्पू भी चलता है तो बहुत सारा पानी जो इस पर टच है वो इधर से उधर हो जाता है। ऐसे ही ब्लेड काम करेगी, जब भी कोई पाउडर उसके बीच में आएगा तो बहुत सारे पार्टिकल इधर से उधर या उधर से इधर होंगे। तो ये कहानी है किसकी, कन्वेक्टिव mixing की। आपके समझ में आ गया होगा कन्वेक्टिव mixing क्या होता है। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट मैकेनिज्म जिसको बोलते हैं शीयर mixing. तो लेट अस स्टार्ट। ये आ गया आपका सैंपल, हम यही तो पढ़ रहे हैं mixing ऑफ पाउडर, मतलब mixing कैसे होता है पाउडर में, कन्वेक्टिव हमने पढ़ लिया, अब हम पढ़ रहे हैं शीयर mixing. तो कन्वेक्टिव के अंदर तो क्या है, बहुत सारे पार्टिकल्स एक जगह से दूसरी जगह आते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको याद रखना है कि लेयर्स की फॉर्म में होता है। तो हम mixing तो कर रहे हैं, तो ये लीजिए mixing हो गई। और mixing क्यों हुई, इस मैकेनिज्म से, मतलब mixing occurs in the form of layers, particles slide over each other in the form of layers during mixing. कहने का मतलब यहाँ की कोई लेयर या इस पाउडर की लेयर, ये लेयर इस पर फिसल जाएगी और इसकी इस पे फिसल जाएगी, या इसकी लेयर इस पे फिसल जाएगी या इसकी लेयर इस पर। तो कहने का मतलब जो पार्टिकल्स हैं वो लेयर के फॉर्म में एक दूसरे पर स्लाइड ओवर करते हैं और mixing हो जाती है। तो यह है दूसरे तरह की mixing, शीयर mixing. तीसरा मैकेनिज्म जो हम है वो पढ़ेंगे, वो है डिफ्यूजन mixing. तो अगेन हमें एग्जाम्पल ले लिया, ये हमने सैंपल ले लिया और हम क्या कर रहे हैं, मिक्स करना चाहते हैं। तो ये लीजिए आपके सामने मिक्स हो गई, और ये mixing क्यों हुई उसका मैकेनिज्म ये रहा आपके सामने। मतलब random motion of particles within a powder bed and change in position relative to each other. कहने का मतलब जो पार्टिकल है वो कहीं भी अपनी मर्जी से इधर उधर भाग जाएँगे, इसके पार्टिकल इधर उधर भाग जाएँगे, इसके इधर उधर भाग जाएँगे और अपनी पोजीशन चेंज करते रहते हैं। तो समझ में नहीं आया तो ये लीजिए डायग्राम की मदद से आपके सामने देखिए, दो है आपके सामने, ये दो पाउडर के सैंपल हैं।
एक ये है और एक ये है। अभी दोनों सेपरेट हैं, लेकिन mixing के दौरान क्या है, ये देखिए जो लाइट वाले हैं ये इधर उधर जिगजैग अपने आप भग रहे हैं इधर उधर, या फिर ये जो ब्लैक वाले हैं ये इधर आ रहे हैं, जिगजैग मूवमेंट हो रहा है। और लास्ट में क्या होता है, ये देखो mixing हो गई, लाइट वाले इधर चले गए और ब्लैक वाले इधर आ गए, मतलब mixing हो चुकी है। तो मतलब यहाँ पर पार्टिकल, वहां पर जो पहला था कन्वेक्टिव, उसमें बल्क पार्टिकल, बहुत सारे पार्टिकल एक जगह से दूसरी जगह मूव करते हैं, लेकिन यहाँ पर अलग है, इंडिविजुअल पार्टिकल मूवमेंट हो रहा है। तो random motion of particle is responsible. तो आपके समझ में आ गया होगा डिफ्यूजन mixing क्या होता है। तो ये कहानी थी mechanismsofpowdermixing की। अब हम बात करेंगे properties affecting mixing of powders. Mix तो कर लो आप पाउडर को, लेकिन वो कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज हैं जिसकी वजह से mixing पर असर आ सकता है। तो देखते हैं वन बाय वन सारी प्रॉपर्टीज। तो पहली प्रॉपर्टी इसके अंदर पार्टिकल शेप। ये शेप का इतना असर पड़ता है क्या? बिल्कुल पड़ता है। कैसे? तो पहले ये तो देखो कि शेप कौन-कौन सी होती है। तो ये देखो आपके सामने शेप्स, आप देखो गोल भी है, मतलब स्फेरिकल भी है, सिलेंड्रिकल भी है, रेक्टेंगुलर भी है, क्यूब भी है, क्यूबॉइड भी है। तो इतनी शेप्स होती हैं क्या भैया? ड्रग कोई एक निश्चित शेप थोड़ी होती है, ये तो वेरिएबिलिटी होती है, वेरिएशन होता है शेप के अंदर। दूसरे तरीके से देखोगे तो ऐसे भी देख सकते हो, ये भी एक शेप है। अब शेप से अपन समझते क्या हैं? तो भैया शेप में इंपॉर्टेंट चीज ये है, क्या? Ideal shape for mixing is spherical. अगर पार्टिकल गोल होंगे तो mixing उतनी ही बढ़िया, उतनी शानदार होगी। इसीलिए कहा गया है कि mixing के लिए आइडियल शेप कौन सी है? गोल है। मतलब, मतलब ये है भैया, इरेगुलर शेप मतलब अगर रेगुलर नहीं होगी या स्फेरिकल नहीं होगी, डिफिकल्ट टू मिक्स, बहुत मुश्किल होगा मिक्स करने में। बट लेकिन वंस इफ मिक्स, लेकिन अगर एक बार मिक्स कर दिया, लेस चांसेस टू सेपरेट। या तो मिक्स नहीं होगा, लेकिन मिक्स हो गया तो सेपरेट भी नहीं होगा। तो असर आ गया ना शेप का। तो यह है आपकी पहली प्रॉपर्टी। अब देखते हैं दूसरी प्रॉपर्टी, ये रही आपके सामने। दूसरा है पार्टिकल साइज। पार्टिकल साइज का फर्क पड़ता है, बिल्कुल पड़ता है। Again we will see with an, with an example या विद अ डायग्राम। ये लीजिए आपके सामने, ये एक पाउडर है या फिर सैंपल्स हैं। अब देखो इसके अंदर हर साइज के पार्टिकल्स हैं, छोटे भी हैं और बड़े भी हैं। इससे क्या फर्क पड़ेगा? इससे तो ये फर्क पड़ेगा। कहने का मतलब अप्रोक्सीमेटली सेम साइज पार्टिकल्स अगर हैं तो they are easy to mix. अगर एक ही साइज के पार्टिकल है ना तो उनको मिक्स करना बहुत आसान है।
If the size is different, अगर साइज अलग-अलग होगा तो भैया ये होगा। ये क्या कह दिया, यही तो हम बताना चाहते हैं कि देखिए दो सैंपल हैं यहाँ पर, एक है ब्लू और एक है रेडिश, दोनों की साइज अलग है। मिक्स करने की बहुत कोशिश कर रहे हो, लेकिन क्या हुआ, समय के साथ साथ क्या होगा, ये छोटे पार्टिकल हैं, ये बड़े पार्टिकल्स के बीच में आ जाएंगे और सेपरेशन हो जाएगा, मतलब सेग्रीगेशन हो जाएगा, mixing आपकी फेल हो जाएगी। तो ये क्यों हुआ, because of different in particle size. तो ये है आपका दूसरा factor. Now third factor, particle density. वही कि कौन सा पार्टिकल भारी है, कहने का मतलब अगर दो सैंपल आप यूज कर रहे हो, एक भारी है एक हल्का है, उससे क्या होगा, ये लीजिए आपके सामने, डेंसर मटेरियल या dense material settle at the bottom. जो भारी चीज है ना वो जल्दी नीचे आ जाएगी, तो जो असर आपने यहाँ देखा था वही असर यहाँ पर आएगा। भाई सीधी सी बात है, मार्बल या फिर हम एग्जांपल देखते हैं आयरन बॉल्स। आयरन बॉल्स का मतलब जो लोहे की जो बॉल होती है छोटी, बॉल मिल में यूज करते हैं, और ऐसे ही थर्माकोल के उसी साइज के अगर आप बॉल्स लोगे, उन दोनों को मिक्स करो, मिक्स ही नहीं होंगे। क्यों? क्योंकि आयरन की बॉल्स बिल्कुल नीचे आ जाएंगी इस तरीके से। तो इसी तरह से अगर डेंसिटी में डिफरेंस रहेगा तो क्या होगा, सेपरेशन हो जाएगा। तो यही तो हम बताने की कोशिश कर रहे हैं कि जो डेंस मटेरियल है it will settle at the bottom, mixing आपकी फेल हो जाएगी। नेक्स्ट जो आपकी है प्रॉपर्टी, ये आती है पार्टिकल अट्रैक्शन। पार्टिकल अट्रैक्शन से क्या होगा, ये होगा, it results in separation. Again आपके पार्टिकल सेपरेट हो जाएंगे। नेक्स्ट प्रॉपर्टी हम देखते हैं अगली स्लाइड पर। ये क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, इसीलिए हमने ये एक मार्क लगाया है। इसको समझने के लिए हम देखते हैं इसका नाम प्रॉपर्टी कि प्रोपोर्शन टू बी मिक्स्ड, कि हमें कितना पार्ट मिक्स करना है। कहने का मतलब अगर आपके पास दो सैंपल हैं, दोनों को अगर पांच ग्राम और पांच ग्राम मिक्स करना है तो बहुत इजी है, लेकिन समस्या उत्पन्न होती है कहां पर? पहले आप ये समझ लो कि best mixture is obtained when components are mixed in equal proportions by weight और वॉल्यूम। बेस्ट मिक्सचर जब मिलता है जब जो दोनों पदार्थ या जो कंपोनेंट आप मिला रहे हो वो बराबर मात्रा में हो, या बराबर वेट में हो, या बराबर वॉल्यूम में हो। तो जो मैंने आपको पांच और पांच का भी एग्जाम्पल दिया था कि अगर कोई पांच ग्राम एक चीज है और पांच ग्राम दूसरी चीज है, उनको मिलाना बहुत आसान है। लेकिन आप सोचो अगर आपके पास दवा हो एक एम जी और दूसरी दवा हो दस ग्राम, तो मिलाना भारी काम।
तो यहीं पर इंपॉर्टेंट है प्रपोर्शन टू बी मिक्स्ड। तो सर आप क्या कहना चाहते हो? तो हम ये कहना चाहते हैं कि if large difference is there between proportion of powder to be mixed then use, मतलब अगर बहुत ज्यादा डिफरेंस है दोनों की क्वांटिटी में तो आपको यूज करना है एक मेथड। इस मेथड को बोलते हैं असेंडिंग ऑर्डर ऑफ mixing. इसका एक और नाम है ज्योमेट्रिकल डाइल्यूशन मेथड या ज्योमेट्रिक डाइल्यूशन मेथड। हम कह सकते हैं कि whenever the large difference is there between the proportion of powders, geometric dilution method should be adopted. तो ये क्या होता है सर ज्योमेट्रिक डाइल्यूशन मेथड? तो समझ लेते हैं। एग्जाम्पल लिया हमने कि 5 gram of powder is to be mix with 1000 gram of another powder. 5 gram powder को दूसरे पाउडर के साथ मिक्स करना है जो 1000 ग्राम का है। अभी तो हमने देखा था बराबर मात्रा में तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन दिक्कत यहाँ पर स्टार्ट हो जाती है। तो अगेन इसको समझते हैं डायग्राम की मदद से। तो ये लीजिए आपके सामने ये दो पाउडर सैंपल आ गए, ये कम वाला है, ये ज्यादा वाला है। अब ज्योमेट्रिक डाइल्यूशन मेथड क्या बोलता है? ये बोलता है वो क्या कि पहले हम देखेंगे कि लार्ज अमाउंट पाउडर कौन सा है, फिर हम क्या देखेंगे स्मॉल अमाउंट पाउडर कौन सा है, फिर क्या करेंगे, फिर ये करेंगे। जो कम क्वांटिटी वाला है 5 ग्राम, तो हम क्या करेंगे 5 ग्राम ऑफ वन पाउडर जो कम क्वांटिटी का है plus 5 gram of another powder जो ज्यादा क्वांटिटी का है, मतलब टोटल कितना हो गया 10 ग्राम। शुरू में दोनों को एक साथ नहीं मिलाएँगे, जो कम क्वांटिटी वाला है उसी मात्रा का हम ज्यादा में से लेंगे बराबर मात्रा का, तो 5 ग्राम ये और 5 ग्राम ये, कितना हो गया 10 ग्राम। तो प्रोडक्ट कितना बना 10 ग्राम। अब हम क्या करेंगे, ये करेंगे 10 ग्राम ऑफ मिक्सचर, मतलब इन दोनों का जो 10 ग्राम मिक्सचर था ना वो हमने ले लिया और फिर इसमें से 10 ग्राम ले लिया, तो 10 gram of mixture plus 10 gram of remaining powder, तो कितना हो गया 20 ग्राम। फिर हमने ये किया, फिर हमने क्या किया 20 ग्राम ऑफ मिक्सचर और plus 20 gram of remaining powder, तो कितना हो गया 40 ग्राम। ठीक है, तो इसी तरह से पूरी प्रक्रिया चल रही है। 1 फिर 40 आ गया, फिर 80 आ गया, 160 आ गया, 320 आ गया, और लास्ट में क्या रहेगा, लास्ट में ये रहेगा जो मिक्सचर बनता है और जो थोड़ा सा रह जाता है उसके साथ मिक्स कर देंगे, मतलब mixture plus remaining amount of powder. तो समस्या ही खत्म हो गई ज्यादा या कम क्वांटिटी की। और यही क्या कहलाता है ज्योमेट्रिक डाइल्यूशन मेथड या असेंडिंग ऑर्डर ऑफ mixing. ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है जब आप पोटेंट ड्रग्स यूज करते हो।
अब हम स्टार्ट करेंगे equipment for mixing of powder. Powder mixing के लिए कौन-कौन सी मशीन या कौन से इक्विपमेंट काम आते हैं, तो ये हम हमारे पार्ट वन में हम पढ़ चुके हैं। मिक्सर्स वो मशीन्स होती हैं जो mixing में काम आती हैं, मतलब equipment use for mixing are termed as mixers. तो हम उसमें पढ़ेंगे पाउडर की mixing कैसे की जाती है। तो पहले हम देखेंगे ये चीज कि हम अगर हम लेबोरेटरी स्केल पे करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, ऐसे करेंगे। मोटर और पेसल के अंदर हम क्या करेंगे, इस तरह से mixing होती है। और या फिर इस तरीके से कर सकते हैं कि अगर स्पैचुला है हमारे पास तो इस तरीके से भी हम कर सकते हैं। तो ये दोनों मेथड होते हैं जो लैब स्केल पे काम आते हैं। अगर इंडस्ट्रियल स्केल की बात करें तो ये वाले इक्विपमेंट्स काम आते हैं, tumblermixer, agitated power mixer, double cone mixer, airmixer. अब देखेंगे हम वन बाय वन अगली स्लाइड से। तो पहला हम स्टार्ट करेंगे tumblermixer. भैया टम्बल अंग्रेजी का शब्द है लुढ़कना। तो ऐसा है कि हम क्या करते हैं, यहाँ पर पाउडर को लेंगे और मशीनों के अंदर लुढ़काएंगे। कैसे? इस तरीके से। ये है आपके सामने एग्जाम्पल या डायग्राम tumblermixer का। ये दूसरा डिजाइन है tumblermixer का। ये तीसरा डिजाइन है tumblermixer का। ये वी शेप है, ये वाई शेप है, ये सिलेंड्रिकल शेप है। अभी समझा रहे हैं आपको। अगर इनकी फीचर्स की बात करें, इनकी विशेषताओं की बात करें, तो ये मिक्सर होते हैं जो powdermixing में होते हैं। ये एक मेटलिक वेसल होता है, मतलब सब मेटल के बने हुए हैं और स्टेनलेस स्टील के। स्टेनलेस स्टील के क्यों आपको बताने की जरूरत नहीं है, जंग लगती नहीं है, क्रिया बहुत कम से कम होती है इसलिए। नेक्स्ट चीज, अलग-अलग शेप में होते हैं, जैसे वी शेप, जैसे वाई शेप, जैसे सिलेंड्रिकल शेप। अब ये यहां से खुल जाता है, यहां से भी खुल सकता है, यहां से यहां से खुल सकता है, यहां से खुल सकता है। तो जिस भी मटेरियल को अपने को मिक्स करना है, या तो यहां से डाल दो, यहां से डाल दो, पैक कर दो, या यहां से डाल दो, पैक कर दो, या यहां से हटाकर पैक कर दो। और फिर क्या करो, ये देखिए मोटर से जुड़े हुए हैं, ये बीच वाला जो है इससे घूमता है, ये घुमाने वाली जगह है। तो yes, it is mix by slow rotation. ये धीरे धीरे रोटेट करेंगे और ये लुढ़केंगे, तो कहने का मतलब पाउडर नीचे जाएगा, फिर ऊपर आएगा, फिर दो भागों में बढ़ जाएगा, फिर एक जगह आ जाएगा। तो it is mix by slow rotation. Use of baffles. अब ये बैफल्स क्या होते हैं, तो अब हम समझते हैं। बैफल्स का मतलब यह है कि बीच में अगर आप इनके ब्लेड लगा दो इस तरीके से कि ये डायग्राम है, ये बीच में पत्तियां हैं, अगर आप पत्ती लगा दोगे ना, ये इन पत्तियों की बात हो रही है, तो क्या होगा, mixing आपकी सही ढंग से होगी। अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज है, अगर बहुत ज़्यादा स्पीड होगी तो mixing नहीं होगी। अगर आपने बहुत ज़्यादा स्पीड कर दी उसको लुढ़कने की या उल्टाने की, तो पार्टिकल्स हैं जो आपके यहीं पर चिपके रहेंगे कॉर्नर्स पर, ऐसे या तो यहाँ चिपके रहेंगे, यहाँ चिपके रहेंगे, यहाँ पर। तो स्पीड ऐसी होनी चाहिए स्लो कि पाउडर ऊपर गया और पूरा नीचे गिर गया, फिर जैसे ये वाला हिस्सा ऊपर गया वो नीचे गिर गया। तो आपको यही तो चीज़ याद रखनी है कि स्पीड ऐसी होनी चाहिए कि powder should not remain at the side of vessel by centrifugal force. Centrifugal force की वजह से पाउडर ऐसा नहीं रहे कि यहाँ पर और यहाँ पर चिपक के रह गया। तो स्पीड बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये कहानी है tumblermixer की। जो नेक्स्ट इक्विपमेंट आता है वो आता है डबल कोन ब्लेंडर या डबल कोन मिक्सर। आपको नाम से पता लग रहा है, दो कोन को जोड़ के बना दिया, एक ऊपर वाला कोन एक नीचे वाला कोन, और ये भी मोटर से जुड़ा हुआ है, इलेक्ट्रिक मोटर से, ये भी घूमता रहता है और उसी तरह पाउडर ऊपर नीचे होता रहता है, मिक्स होता रहता है। तो बात करते हैं फीचर्स की। तो यस, मेटलिक वेसल जो स्टेनलेस स्टील का है, स्पीड शुड बी ऑप्टिमम, जैसे हमने देखा था tumblermixer में। यहाँ पर इंपॉर्टेंट है कि loading 50 to 60% total capacity of blender. जो टोटल कैपेसिटी है ना उसका 50 या 60% ही लोड होना चाहिए। ऐसा नहीं आपने उसको पूरा भर दिया और फिर चला दिया, mixing नहीं होगी। अब नेक्स्ट जो आता है वो है एजिटेटेड पावर ब्लेंडर। इसका एक और नाम है ribbonmixer. आपको डायग्राम देखते पता लग जाएगा। ये लीजिए आपके सामने, सामने से देखोगे तो ये देखो आप, ये बिल्कुल रिबन जैसा है। ऐसे इधर से देखोगे तो रिबन जैसा है। तो ये लीजिए, इसकी फीचर्स की बात करें तो ये स्टेनलेस स्टील का है। Rotation of arm fitted with helical blades. ये रोटे, ये जो आर्म्स हैं इससे रोटेट होते हैं सब इससे। तो बीच वाला मोटर जब घूमेगा तो ये ब्लेड अपने आप रोटेट होंगी। ऐसे ये बीच वाला जो रॉड है ये घूमेगा तो ये ब्लेड्स रोटेट होंगी। इनको बोलते हैं हेलिकल ब्लेड्स। और इस तरह से mixing होती है इसके अंदर। अगला जो मिक्सर है वो है airmixer. अब airmixer नाम से पता लग रहा है कि इसमें एयर का यूज होता है। डायग्राम से समझ लीजिए आप, ये रहा आपके सामने डायग्राम, ये इस तरह की डायग्राम है। यहाँ से एयर छोड़ी जाती है और जो पाउडर है वो सैंपल यहाँ लेते हैं। अब देखो आप, जैसे ही आप एयर डालोगे तो पाउडर हवा में होगा, लेकिन इस तरह से छोड़ा जाता है कि स्पायरली पाउडर इस तरह से मिक्स होता है। ये वाला कंपोनेंट ये कहलाता है mixing वेसल, और यहाँ से एयर जाती है नोजल्स के थ्रू, छेद के थ्रू। ये जो जोन कहलाता है ये कहलाता है mixing जोन। चलो पढ़ लेते हैं इसको भी। तो powder is taken in a cylindrical vessel, ये एक तरह से सिलिंड्रिकल वेसल हो गया।
ये आपके सामने है। Air movement is use for mixing of powder, तो एयर मूवमेंट ही काम आ रहा है mixing के लिए, ये आपके सामने है। फिर है स्पाइरल मूवमेंट इज देयर, तो ये आपको दिख रहा है जब एयर का एप्लीकेशन होगा तो पाउडर स्पाइरली रोटेट होंगे, तो ये रहा स्पाइरल मूवमेंट। फिर इसके अलावा क्या है कि अब एयर कैसी जानी चाहिए, air enters after short interval, थोड़ी थोड़ी देर में 8 एयर ब्लास्ट फॉर 2 सेकेंड, 2 सेकेंड के लिए एक दो एक दो 8 बार एयर को छोड़ा जाता है, और duration of 1 second interval, और 1 सेकंड के लिए विश्राम दिया जाता है। तो टोटल कितना, 24 सेकंड्स तक ये प्रक्रिया चलती है और mixing हो जाती है। तो ये कहानी है airmixer की, ये आपके सामने है। Air enters after short intervals, 8 air blast for 2 seconds and the mixing. तो ये था अपना पार्ट 2 mixing and homogenization. अगले पार्ट में हम कवर करेंगे mixing of liquids, semi solids and homogenization. And for that please subscribe the channel, like, comment and share. Also don't forget to press the bell icon, ताकि जैसे ही पार्ट 3 बनकर रिलीज होता है आपके पास इंफॉर्मेशन पहुंच जाए। आपका एक बार वापस बहुत बहुत धन्यवाद। Best of luck.